दोस्तों यात पस्टांचा सीजन 4 के बीते हुए बिकेंड का दोनों हुए अपिसोड बहुत ही कमाल का था जिसमें एक तरब चहां सभी केंटेस्टन ने एक से बढ़कर एक पाफॉमेश दिया तो वहीं दूसरी तरब जजस ने डवल एविक्षन करके सभी को चोका दिया ज जो बहुत ही हैरान करने वाला है क्योंकि हम सभी यह जानने के लिए बहुत जादा एकसाइटेड हैं कि जिन-जिन कंटेस्टन को फुल स्कोर मिल रहा है तो क्या वो कंटेस्टन पॉपलर्टी रेंकिंग में टॉप 5 में है भी या पिर टॉप 5 से बाहर हैं तो यह सब इमनेशन की बाद अभी सो में टॉप 9 कंटेस्टन बचे हुए हैं तो सबसे पहले हम नंबर 9 से स्टार्ट करते हैं तो जो पॉपलर्टी रेंकिंग में नंबर 9 पर हैं वो हैं रोहन और आकास की जोड़ी जिया इस जोड़ी को सबसे कम पसंद किया जा रहा है उसके बाद नंबर 8 पर हैं हर्स केसरी और प्रतीक की जोड़ी उसके बाद नंबर 7 पर हैं बैशनवी और सिवानसु की जोड़ी जिया इस जोड़ी को भी बहुत कम पसंद किया जा रहा है तो जो पॉपलर्टी रेंकिंग में नंबर 6 पर हैं वो हैं अरजुन और पंकच की जोड़ी जी हाँ ये जोड़ी इस रैंकिंग में टॉप 5 से बाहर है उसके बाद नंबर 5 पर हैं अकीना और सुबर्निल की जोड़ी जी हाँ ये जोड़ी इस सीजन में कमाल कर रही है और हर एक अपिसोड में अच्छा परफॉर्मिस दे रही है और इसलिए इस जोड़ी को पसंद भी किया जा रहा है उसकी बाद दोस्तों जो जोड़ी नंबर 4 पर है वो है निखिल और आसतोस की जोड़ी तो नंबर 3 पर है नेक्ष्टन और पिप्पल की जोड़ी जी हाँ ये जोड़ी इस सीजन में धमाल मचा रही है वहीसे नेक्ष्टन बीते वीकेंड में कम स्कूर की वज़ा से एलिमनेट होते होते बचे हैं लेकिन ओडियंस इनको बहुत जादा पसंद कर रही है उसकी बाद दोस्तों नंबर 2 पर है इस्टीव और रक्तिम की जोड़ी तो वहीं जो जोड़ी पापलर्टी रैंकिंग में नंबर 1 पर है वो है निपो और वर्तिका की जो काने वाला था वैसे दोस्तों आपके हिसाब से कौन सी जोड़ी पापलर्टी रैंकिंग में किस नंबर पर होनी चाहिए आप सब कॉमेंट करके हमें जरूर बताना और साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना प्रूलना